दोस्तो आज की वीडियो में हम लेकर आएं पिक्सल्स की बेटरी जो हमारे घर के इंवेटर के लिए लेकर आएं। इसको कितनी प्राइस है और इसका बील विल हम सब कुछ इस वीडियो में बताने वाले हैं आपको। चलिए तो इस्टार्ट करते हैं वीडियो को तो देख सकते हो आप यह टूबलर बेटरी और इसका मोडल नंबर है आईटी सासो यह है एक सो पच्छास है ने के तो आप देख सकते हो यह पिक्सल कमपनी का है और यह कमपनी का आपना नाम भी सुना होगा है मेट इन इंडिया है और यह कमपनी वैसे बहुत चलती है लेकिन अभी जो नए बेटरी आज चुके हैं तो इसलिए यह कमपनी काभी कम हो गई है लेकिन आप देख सकते हो यह जो आईटी सासो है हमने लिया है डियर्सों एंपियर का और आईटी आटी आट्सो अगर आप लेते हो तो वह एक हुए हैं जो मेडिन इंडिया कमपनी है और गाइस अगर आप यह बेटरे लेते हो तो इसकी कमपनी की जो वरंटी है वह है 48 महीने की मान लेजिए अगर आप दूसर बेटरा लेते हो तो उनमें क्या आता है 36 12 ऐसे कोई वरंटी आती है तो उनमें आपको क्या प्रॉब्लम के पैसे लगते हैं आपके लेकिन इसमें इसा नहीं है फिक्सल में देख सकते हो आप 48 महीने की वरंटी दी हुई है तो 48 महीने में अगर बेटरे के साथ कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो कमपनी बिलकुल फिरी में आपकी रिप्लेस करेगी बेटरी कोई पैसा चार्ज न तो इसमें आध्यान देना क्योंकि यह प्रॉब्लम है तो 48 महीने तक रिप्लेस नहीं होती है इसमें 48 महीने तक रिप्लेस होगी पुरी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो तो इस देख सकते हो हमने घर में लगवा लिया यह इन्वेटर की बेटरी और यह पिक्सल 1500 मोडल है इसके टोल टूबलर बेटरी है और अगर 40 महीने भी यह कोई प्रॉब्लम आती है तो बिल्कुल रिप्लेस होगी हमने इसे ओफ्लाइन ही खरीदा है और इसकी जो रेट है गाईस हो है 13000 रूपे जिसका बिल भी का इसकी शोड भी हम साइड में दिखा देंगे आपको त इसकी हम अन्बोक्सिंग पहले कर चुके हैं तो आप दोनों अगर साथ में लेते हो तो यह लगबग आपको साड़ा सतरा हजार रूपे की पढ़ेंगी बैटरी और इन्वर्टर गाईस डेट्स ओएस की बैटरी और इन्वर्टर इसके साथ अभी जो लगा है हमारे गार में वह दूसरा कंपनी का इन्वर्टर लगा हुआ इसके साथ यूपीएस और उसकी हमने अन्बोक्सिंग पहले कर दी है पिक्सल्स की इन्वर्टर की जो दोनों सेट पढ़े थे हमें अगर आप दोनों अलग लेते हो तो दोनों की प्राइस में बहुत डिफ्रेंस होगा और ज्यादा लगीगे आपकी पैसे तो आप लेते हो तो दोनों साथ में लेना ठीक है और जो इसकी प्राइस हमने आपको बता दिये इसकी तिराजरू पर प्राइस लगी है वह जिसका लेवल आपको दिख जाएंगे कितना फानी है क्योंकि फानी अगर कम होता है जो इसमरी दिये हुआ आज से तो अगर उसने चला जाता है तो ब्राइब फानी कम नहीं कोना चाहिए इसका प्यारण राखना होगा जिसलिए इसका यह बटन दिए होए company से तो इससे लेवल दिख जाता है बेटरे का कि फानी कितना कम हुआ कितना ज्यादा है इससे आप समय समय पर पानी डाल सकते हो और अगर ढखन लगे रहेते तो उसमें पता नहीं चलता है और जो इसके लेवल के बटन लगे हुए गाइस यह ढखन तो इसे आपक बचल देना गाव चलना है विलेकिन देखते हैं अपको जरूर वीडियोम बताएंगा में अगली वीडियोम तो हम इसे करेंगे उसके बाद अल्ग से आपको बताएंगे कि इसमें पॉलम आती हैं नहीं आती है अभी जादा दिन नहीं हुए है इसलिए ज्ञाधा आपको नहीं बता सकते हैं इसके बारे में बाकी सभी कंपणियों के बेटर अच्छे होते हैं लेकिन कुछ भी कंपणियां गाइस आपको मैंने बताया था की वारंटी देती है वह नहीं लेना है आपको इसमार 30 महीने की वारंटी है थैंक्यू पॉर वॉचिंग मिलते हैं नेक्स वूडियो में